देश में बढ़ती महिलाओं के साथ छेड़ खानी और बलातकार जैसी घटनाओं को रोकने के लिए वारांटसी के अशोका इंस्टिट्यूट की कम्प्यूटर साइंस की दो छात्रा शिफानी और दिक्षा ने मिलकर बनाया है स्मार्ट चाकू। तीन नंबरों पे लोकेशन के साथ कॉल चला जाता है। ये डिवाइस रेडियो फ्रीक्वेंसी और ब्लूटूथ पे काम करता है। चाकू में एक बहुत छोटा बटन जैसा स्विच लगा है जो रेडियो फ्रीक्वेंसी के जरिये मोबाइल फोन के संपर्क में रहता है और म मुसीबत के समय इस स्विच को दबाते ही मोबाइल में सेट किये गए नंबर पर लोकेशन के साथ कॉल चला जाएगा। और जब तक की परिवार के सदस्य और कुलिस मदद के लिए पहुँचेंगे उस दरम्यान महिला चाकू से अपनी आत्मरक्षा भी कर सकेगी। स्टील से बने इस चाकू का वजन तकरीबन 70 ग्राम है। इसे बनाने में एक महिने का समय लगा और साथ ही इसकी लागत में 600 रुपए का खर्च आया है। पत्ती के समय करत आता है। अजल्डार का सबस्तलिته वी में में टोल्स में डेलाइफ उसको और मुल्स में और से लाके समय को चाते है। तक यह से दिए हैं पंडो Miche रीसेंट कॉल ने से तो रहने से उस पर पर कॉल चला जाएगा है। और हम लोग ने इसमें जी एसम और रिडियो फ्रिक्वेंसी भी यूज की हुई है, उससे क्या है कि हम लोग जैसे ही टैप करेंगे तीन नंबर्स पर कॉल चला जाएगा और उस पर लोकेशन हम लोग की सेंड हो जाएगी और जब तक हम लोग के लिए मदद आती है तब तक इसमें हम लोग ने नाइफ भी अटेश किया हुआ है जिससे वुमेंस अपना सेर्फ की मैगजीन में हमारी इमागजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा ख़ब्रों के लिए हमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें